हमारा टॉपिक है 12.11 यानी 12.11 which is compound microscope. Compound microscope से पहले हमने सिंपल Microscope को स्टडी किया है। सिंपल Microscope हमारे पास क्या काम करता है, यानी सिंपल Microscope के ज़रिए हम किसी स्मॉल ऑब्जेक्ट या डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को मैग्नीफाई कर सकते हैं। अब इसका जो मैग्नीफिकेशन है वो किसी खास हद तक है। जब हम इसको और भी मैग्नीफाई करते हैं तो वहाँ पर हमारे पास सिंपल Microscope काम नहीं करता। इस, इसकी जगह पर हम यूज़ करते हैं compound Microscope को। Compound Microscope में हमारे पास दो लेंसेज होते हैं, एक है ऑब्जेक्टिव लेंस और दूसरा है आई पीस लेंस। ऑब्जेक्टिव लेंस जो है ये प्री मैग्नीफायर लेंस है और जो आई पीस लेंस है ये इसको हम मैग्नीफाइंग लेंस कहते हैं। Compound Microscope का जो मैग्नीफिकेशन है वो इन दोनों के प्रोडक्ट पर डिपेंड करेगा, यानी जो Compound Microscope का मैग्नीफिकेशन है वो है magnification of objective lens multiply magnification of eyepiece lens. इसको हम किस तरह ड्रा करते हैं, यानी जो Compound Microscope है इसका डायग्राम कुछ इस तरह है कि हमारे पास दो लेंसेज होते हैं, इसको हम ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हैं और इसको हम आई पीस लेंस कहते हैं। जो ऑब्जेक्टिव लेंस है ये हमारे पास प्री मैग्नीफायर लेंस होगा और ये हमारे पास वो सिंपल मैग्नीफायर लेंस होगा। हमने इस ऑब्जेक्टिव लेंस का एपर्चर कम रखा है इस आई पीस लेंस के निस्बत से। हमने दोनों के लिए फोकल पॉइंट, यानी जो फोकल पॉइंट ये है और ये वाला, ये दोनों के लिए मेंशन किया है, ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए भी और आई पीस लेंस के लिए भी। अब हमने फोकल पॉइंट के थोड़े से डिस्टेंस पर इस ऑब्जेक्ट को रखा है इस लेंस के सामने। जब ऑब्जेक्ट के टिप से तीन रेस को हमने पास किए, एक है ए रे, ओ रे और दूसरा है, तीसरा है एफ रे। तो ए रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है तो ये फोकल पॉइंट से पास होगा। जो ओ, ओ रे है वो ऑप्टिकल सेंटर से पास होगा और यहाँ पर इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट हुआ है। यहाँ पर जो एफ रे है वो फोकल पॉइंट से पास हो के लेंस से पास होगा प्रिंसिपल एक्सिस के बिल्कुल पैरेलल। अब इस ऑब्जेक्ट का जो हाइट है वो एच नॉट है और यहाँ पर इस इंटरसेक्टिंग पॉइंट पर जो इमेज बना है इसका हाइट एच आई है, यानी हाइट ऑफ द इमेज। अच्छा, हमने ऑब्जेक्ट इस लेंस के सामने जो रखा है वो इस तरह है। यहाँ पर जो इमेज बना है हमारे पास तो वो डाउन राइट इमेज है इस इंटरसेक्टिंग पॉइंट पर, ये इमेज डाउन राइट इमेज है। तो इसके लिए जो मैग्निफिकेशन है वो हम इस तरह लिखते हैं कि magnification of objective lens is equal to height of image divide by height of the object या distance of image divide by distance of the object. इस यहाँ पर इमेज का जो हाइट है इसके साथ हम माइनस साइन क्यों लगाते हैं, इसलिए कि इमेज जो है वो डाउन राइट इमेज है as compare to the object, यानी ऑब्जेक्ट अपराइट है और इमेज डाउन राइट है, तो रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बन गया है यहाँ पर हमारे साथ। अब इस ऑब्जेक्ट को हमने फोकल पॉइंट के करीब रखा है तो इस डिस्टेंस ऑफ द ऑब्जेक्ट को हम focal length of the objective lens के बराबर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो डी not approximately equals है वो किस चीज़ के है, focal length of the objective lens के। तो इसके लिए मैग्निफिकेशन को हमने इस तरह फाइंड किया, ये हमारे पास इक्वेशन वन हो गया। अब जो इमेज बना है यहाँ पर तो वो इस दूसरे लेंस यानी जो आई पीस लेंस है इसके फोकल पॉइंट के अंदर बना है, यानी फोकल पॉइंट और आई पीस लेंस का जो ऑप्टिकल सेंटर है इसके दरमियान वाला जो डिस्टेंस है यहाँ पर ये इमेज बना है। ये इमेज इस ऑब्जेक्ट के लिए क्या होगा, इस, अ, आई पीस लेंस के लिए क्या होगा, ऑब्जेक्ट होगा। अब यानी ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से जो इमेज इस इंटरसेक्टिंग पॉइंट पर बना है तो ये इसके लिए क्या होगा, ऑब्जेक्ट होगा। ये इमेज इस लेंस के लिए ऑब्जेक्ट होगा। तो अब ऑब्जेक्ट जो है वो क्या है, डाउन राइट है। जब ऑब्जेक्ट हमारे पास फोकल लेंथ की किसी पॉइंट पर हो तो हमारे पास इमेज इन्फिनिटी पर बनेगा।
यानी जिस तरह हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जो इमेज है, इमेज पहला वाला ये फोकल पॉइंट की किसी पॉइंट पर, फोकल लेंथ के किसी पॉइंट पर बना है, तो ये इमेज इसके लिए ऑब्जेक्ट है और object in between focal point और इस लेंस के दरमियान है। तो ये जो ऑब्जेक्ट है, ये इमेज इसके लिए जो ऑब्जेक्ट बन गया है, इसका जो इमेज बनेगा वो किसी इन्फिनिटी पॉइंट पर बनेगा, जिस तरह ये वाला है। तो इमेज कौन सा इमेज बन गया है? वर्चुअल इमेज बना है, वर्चुअल एंड इरेक्ट, यानी जिस तरह ये ऑब्जेक्ट रखा रखा गया है in front of the lens, यानी इमेज बना है लेकिन ये इमेज इसके लिए ऑब्जेक्ट है, तो जिस तरह ये ऑब्जेक्ट है उसी तरह इमेज भी बन गया है। तो Compound Microscope में हमारे पास दो इमेज बने हैं, एक ये वाला और ये वाला, फिर इसके लिए ऑब्जेक्ट हो गया, तो इसका जो इमेज बन गया है वो यहाँ पर ये इमेज बना है। तो ये हमारे पास इन्फिनिटी पॉइंट पर ये इमेज बना है और इन्फिनिटी पर जब इमेज बनता है तो इसके लिए हमने सिंपल Microscope में जो मैग्निफिकेशन फाइंड की थी तो वो इक्वेशन ये आया था, यानी आई पीस लेंस का जो मैग्निफिकेशन होगा यहाँ पर हमारे पास वो होगा एन डिवाइड बाय एफ ई, यानी जो, जो हमने सिंपल Microscope में फाइंड की थी। अब इस इक्वेशन वन और टू को हम मल्टीप्लाई करते हैं, यानी हमारे पास जो मैग्निफिकेशन है, angular magnification of compound Microscope, वो बराबर है किस चीज़ के? Magnification of objective lens multiply magnification of eyepiece lens. तो इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास ओवरऑल मैग्निफिकेशन आएगा। तो ओवरऑल मैग्निफिकेशन जो मैग्निफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस है, ये हमारे पास distance of image divide by focal length of objective lens है। ये वाला इक्वेशन और इस वाले इक्वेशन को हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारे पास इक्वेशन आ गया m is equal to D I divide by F naught into N over F E, यानी एफ नॉट जो है ये focal length of objective lens F O और एफ ई जो है focal length of eyepiece lens है। तो magnification of compound Microscope depend करेगा किस चीज़ पर? Focal length of objective lens पर और focal length of eyepiece lens पर। यहाँ पर ये माइनस साइन हमें क्या शो करता है? ये माइनस साइन हमें ये शो करता है कि जो इमेज है वो इन्वर्टेड इमेज है, यानी हाइट ऑफ द इमेज जो है इसको हम नेगेटिव लेंगे।